तो इस वीडियो में हम Paul Morphy की एक चेस गेम देखेंगे। और गेम शुरू करने से पहले मैं आपकी थोड़ी मदद चाहता हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए, इससे मेरी थोड़ी मदद हो जाएगी और ऐसे ही वीडियोस आगे मैं लाता रहूँगा। तो आइए देखते हैं गेम। तो Paul Morphy White pieces के साथ खेल रहे हैं और ब्लैक के साथ Hampton. तो Paul Morphy ने शुरुआत की ई फोर से और ब्लैक ने रिप्लाई दिया E five, knight F three, knight C six, bishop C four, bishop C five, B four, Evans gambit. तो इस गैम्बिट में वाइट अपने इस बी पॉन को सेक्रीफाइस करके सी थ्री मूव करता है और आगे जाकर सेंटर पर अटैक बनाता है। Bishop captures B four, C three, bishop C five और Paul Morphy ने किंग साइड कैसल कर लिया। D six, D four, E captures D four, C captures D four, bishop B six, knight C three, knight F six. तो अभी Paul Morphy ने ई फाइव मूव किया और इस नाइट पर प्रेशर बनाया। तो या तो ब्लैक को नाइट को मूव करना होगा या फिर D captures E five move करना होगा और आगे जाके फिर बिशॉप ए थ्री पर आ जाएगा और ब्लैक के लिए कैसल करना फिर मुश्किल हो जाएगा। तो ब्लैक ने पहले D captures E five move किया, तो Paul Morphy ने बिशॉप ए थ्री मूव किया। तो अगर आपको पता नहीं है तो मैं बता देता हूँ कि अगर कोई भी कैसलिंग करने जाता है और बीच में किसी भी पीस से चेक आता है तो वो कैसलिंग नहीं कर पाएगा। तो ब्लैक ने बिशॉप जी फोर मूव किया। तो Paul Morphy अभी इस ई फाइव पॉन को कैप्चर नहीं करना चाहते क्योंकि नेक्स्ट मूव में क्वीन एक्सचेंजेस हो जाएगी। तो Paul Morphy ने पहले क्वीन बी थ्री मूव किया और इस एफ सेवन पॉन पर प्रेशर बनाया। तो नेक्स्ट मूव में Paul Morphy की थ्रेट एफ सेवन पर चेक देने की है। तो ब्लैक ने पहले बिशॉप एच फाइव मूव करके इस पॉन पर सपोर्ट बनाया। D captures E five, knight G four, rook D one. और अभी आप देख सकते हैं कि क्वीन के पास जाने के लिए कोई भी स्क्वायर बचा ही नहीं है। ये स्क्वायर बिशॉप ने कवर कर रखा है, ये स्क्वायर इस पॉन ने कवर कर रखा है और ये दो स्क्वायर नाइट ने कवर कर रखे हैं। और ये पूरी लाइन पर तो क्वीन जा ही नहीं सकती। तो ब्लैक की क्वीन के पास जाने के लिए सिर्फ दो ही स्क्वायर्स है। तो ब्लैक ने अपनी क्वीन को सी एट पर मूव किया। तो Paul Morphy ने ई सिक्स मूव किया। तो ब्लैक अगर अभी नेक्स्ट मूव में कुछ भी मूव करता है, जैसे कि अपने नाइट को पीछे लेता है, तो नेक्स्ट मूव में E captures F seven check होगा और ब्लैक के किंग के पास तो जाने के लिए कोई स्क्वायर ही नहीं है। ये दो स्क्वायर्स बिशॉप ने कवर कर रखे हैं और बाकी के दो स्क्वायर्स रुक ने कवर कर रखे हैं। तो ब्लैक को फोर्सफुली इस पॉन को कैप्चर करना ही पड़ेगा और नेक्स्ट मूव में बिशॉप कैप्चर्स बिशॉप चेकमेट ही आ जाएगा।
तो इसी सब कैलकुलेशन की वजह से ब्लैक ने पहले F6 मूव किया, क्वीन B5 और Paul Morphy ने इस नाइट पर भी प्रेशर बनाया और साथ में बिशॉप पर भी प्रेशर बनाया। तो ब्लैक ने पहले अपने बिशॉप को G6 पर मूव किया। और अभी वीडियो पॉज करके सोचिए कि Paul Morphy ने क्या मूव किया जिसके बाद ब्लैक ने रिजाइन कर दिया। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ब्लैक का किंग पूरी तरीके से ट्रैप हो चुका है। ब्लैक का किंग यहाँ पर कहीं पर भी जा ही नहीं सकता और ब्लैक का किंग कैसल भी नहीं कर पाएगा क्योंकि ये स्क्वायर बिशॉप ने कवर कर रखा है। तो Paul Morphy ने बिशॉप D5 मूव किया और इस मूव के बाद ब्लैक ने रिजाइन कर दिया क्योंकि अब चेकमेट को बचाया नहीं जा सकता। और अभी ब्लैक यहाँ से कुछ भी मूव करता है, जैसे कि बिशॉप कैप्चर्स F7 चेक, तो रुक कैप्चर्स बिशॉप और नाइट कैप्चर्स रुक आता है। तो नेक्स्ट मूव में बिशॉप कैप्चर्स नाइट चेक होगा और ब्लैक के किंग के पास तो जाने के लिए कोई स्क्वायर ही नहीं है, तो ब्लैक को फोर्सफुली इस बिशॉप को कैप्चर करना ही पड़ेगा। और नेक्स्ट मूव में क्वीन कैप्चर्स C6 चेक होगा और ब्लैक को फोर्सफुली अपनी क्वीन को बीच में लाना ही पड़ेगा और क्वीन कैप्चर्स क्वीन चेकमेट ही आ जाएगा क्योंकि ब्लैक के पास कोई स्क्वायर ही नहीं है। और ब्लैक अगर चेकमेट को बचाने के लिए क्वीन कैप्चर्स E6 मूव करता है तो नेक्स्ट मूव में बिशॉप कैप्चर्स क्वीन आ जाएगा और एंड गेम में जाकर ब्लैक को अपनी क्वीन गंवाने के बाद रिजाइन करना ही पड़ता। तो इसी सब कैलकुलेशन की वजह से बिशॉप D5 मूव के बाद ब्लैक ने रिजाइन कर दिया। और ऐसी ही वीडियोस आगे देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए, इससे मेरी थोड़ी मदद हो जाएगी।